हलो फ्रेंडस, आज के इस वीडियो में हम आपको ये बताने जारों कि, कैसे आप अपने लावा ब्लेज 2 एंड्यूड में आप डिस्प्ले साइज सेटिंग को अपना चेंज कैसे कर सकते हैं, ठीक है, और इस इस वीडियो में हम आपको detail में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए हैं आप यह वीडियो को हमें start कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने while phone में setting page open करना है setting page को open करिए setting page में आपको नीचे आना है आपको यह option मिलेगा display का display पर select करना है इसके अगले page में आपको नीचे आना है यह आपको यह option मिल जाएगा display size का display size के आपको इसे select करना है अब display size का page आजैगा ना इस page में आपको उपर की side में इतना area आपको display size का सेम्पल में दे रहा है ठीक है आपको use क्या करना है नीचे जो pointer दे रखा है लाइन में pointer दे रखा है इस pointer को आगे या पीछे करना है देखे आप जो आगे या पीछे करने के लिए minus और ये plus का symbol दे रखा आपको दोनों साइड में इसे आप use कर सकते हैं ठीक है इस pointer को आगे या पीछे करने के लिए आप चाहे तो line के ओपर यह आप direct tap कर सकते हैं, तो देखे यह एक step पीछे हो गया, तो यह larger पर आ गया है, और display size थोड़ी छोटी हो गया है, अब यह step और पीछे हो जाएगा, तो यह large पर आ जाएगा, और display size और भी छोटी हो गया है, और यह देखे, अब देखे, यह back page पर जाता हूँ, तो display size यहां पर भी बड़ी हो गया, दोस्तों ऐसा नहीं है कि display size आपकी सिर्फ back page पर, या सिर्फ आपके इस वाले page पर यह आपको बड़ी या चोटी दिखाई देगी, अगर आप यहां पर कुछ भी changes करेंगे, तो आपके पूरे mobile system पर इस setting अपलाई हो जाएगी, ध्यान रखना है आपको ठीक है, तो इस setting इस तरीके से काम करती है, आपकी display size ठीक है, अब मैं आपको इस display size setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ, आपके mobile phone में, इसके लिए आपको करना है, आपके mobile phone का आपको setting page open करना है, setting page में आपको सबसे उपर ये search setting का option सेलेक्ट करना है, और यहाँ पर आपको search bar में type करना है display size, ठीक है, display size आप यहाँ पर type कीजिए, इस तरीके से तो आपको नीची की साइट ही display size का option शो हो जाएगा, इससे आपको select करना है,